emergency LED bulb यानी Inverter bulb, इसके अंदर कौन कौन से कंपोनेंट लगे होते हैं, कितने टाइप के circuit होते हैं, यह किस तरह से काम करता है और इसे कैसे repair कर सकते हैं, आसानी से हम आपको आज इस वीडियो में बताने वाले हैं। सिर्फ एक ही वीडियो में पूरी जानकारी मिलेगी। दोस्तों, Inverter bulb जो है बिजली जाने के बाद भी और बिजली के साथ भी काम करता है। इसका बहुतायत आजकल घरों में यूज हो रहा है, आपके घर में भी ज़रूर होगा। दोस्तों, इसे एक नॉर्मल bulb की तरह भी हम लोग आराम से घर में यूज कर सकते हैं इसी सप्लाई में। अगर इसे समझना है तो देखते हैं कि इसे कैसे बना सकते हैं। सबसे पहले लगेगा इसके बाहर का हाउसिंग, जिसके ऊपर लगा है बी ट्वेंटी टू कैप, इसके ऊपर का डिफ्यूज़र, और इसके लिए एक एटीन सिक्स फाइव ज़ीरो मॉडल वाला थ्री पॉइंट सेवन वोल्ट आउटपुट का बैटरी, और उसके ऊपर का एक led वाला पैनल जिसे हम यहाँ पर देख रहे हैं, यह है dob है, यानी इसके ऊपर जो है Driver लगा होता है, DOB circuit कहते हैं। तो इतने से ही सामान में आप अपना Inverter bulb को तैयार कर सकते हैं। तो इस समझाने के लिए मैं आपको इसका एक बार कनेक्शन करके दिखा दे रहा हूँ। सबसे पहले इस dob में यानी Driver ऑन बोर्ड वाला जो circuit है, इसमें बैटरी को कनेक्ट कर लेंगे। इस बैटरी से हमें 3.7 वोल्ट का डीसी power सप्लाई मिलता है, जो इस dob को चलाने के लिए सूटेबल रहता है। और इस बैटरी को हम लोग इसके हाउसिंग के अंदर फिट करेंगे, जिसके लिए हम एक छोटा सा डबल साइड टेप लगा के चिपका दे रहे हैं। तो बैटरी को हाउसिंग के अंदर चिपकाने के बाद यहाँ पर जो बी ट्वेंटी टू कैप मैंने बताया था, वहाँ से जो एसी सप्लाई हमें मिलेगा उसे यहाँ पर लाकर इसमें जो दो पॉइंट दिखाई दे रहे हैं इसमें सोल्डरिंग कर देना है। और लास्ट में हम डिफ्यूज़र को लगा देंगे और इस प्रकार हमारा यह LED bulb, Inverter bulb तैयार हो चुका है। यहाँ टच करके हम चेक कर सकते हैं कि ये काम कर रहा है या नहीं। तो अभी-अभी मैंने आपको DOB circuit के बारे में बताया, जो हमने अभी भी यूज़ किया था। DOB यानी Driver ऑन बोर्ड। तो इसका थोड़ा एडवांस मॉडल है अल्फा DOB, जिसमें कुछ एक्स्ट्रा कंपोनेंट्स लगे होते हैं इसकी लाइफ को बढ़ाने के लिए, जैसे drum inductor, fuse resistor, capacitor.
दोस्तों, इसे driver ऑन बोर्ड इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका जो driver है एक ही पैनल एक ही पीसीबी के ऊपर लगा होता है और इसमें जो एलईडी है वो भी उसी के ऊपर लगा है, यानी सारी चीज़ें एक ही पैनल पे लगे हैं, इसलिए इसको driver ऑन बोर्ड यानी DOB कहते हैं। लेकिन अच्छे क्वालिटी के LED bulb की बात करेंगे, जो ब्रांडेड बल्ब्स होते हैं उसमें ये DOB bulb, DOB circuit use नहीं होते हैं। उसमें Driver circuit अलग यूज होता है और उसका पीसीबी पैनल जो एलईडी वाला होता है वो अलग यूज होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये ब्रांडेड बल्ब्स के अंदर आपको इस प्रकार के Driver circuit मिलेंगे। जैसे कि इस प्रकार के driver में आपको दिखाई दे रहा होगा, टोटल चार वायर हैं, दो वायर इनपुट के लिए है और दो वायर आउटपुट के लिए है। Metal core printed circuit board यानी MCPCB वाला जो बोर्ड है, जो इसमें LED लगा हुआ है, इसके आउटपुट को इसमें हम कनेक्ट कर लेते हैं। इसी टाइप का एक दूसरा Driver circuit भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। पहले मैं अपने दो वायर देखा था, इसके आउटपुट में हमें तीन वायर देखने को मिलेगा। जैसे कि ये तो इसका एसी सप्लाई का वायर हो गया, दो वायर, और इसके आउटपुट में आपको तीन वायर देखने को मिलेंगे। और यहाँ MCPCB में भी आपको तीन पॉइंट दिख रहे होंगे। इसी तीन वायर को यहाँ पर सोल्डरिंग करना रहता है। तो यहाँ पर मैंने आपको दो टाइप के Driver circuit बताए। तो इतने से ही circuit में आप अच्छा क्वालिटी का Inverter bulb भी तैयार कर सकते हैं और नॉर्मल DOB भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं दो वायर और तीन वायर वाला Driver circuit बताया। तो दोस्तों, अच्छे से समझने के लिए हम एक bulb को repair करेंगे। ये एक Inverter bulb ख़राब वाला हमारे पास है। इसको अगर एसी सप्लाई में जोड़ के देखेंगे तो ये नहीं जल रहा है, एसी सप्लाई से काम नहीं कर रहा है। तो क्या इसमें प्रॉब्लम होता है, इसको हम लोग चेक करेंगे। पहले इसको एक बार टच करके देखते हैं। ये देखिए, इसके अंदर जो बैटरी लगा है उससे अच्छे से काम कर रहा है। जब इसे टच करते हैं तो ये जल रहा है, यानी कि इसका एसी सप्लाई से काम नहीं हो रहा है। इसको हमें देखना है कि क्या प्रॉब्लम हो सकता है। एक बार खोल के देखेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इसके MCPCB में तीन पॉइंट दिख रहे हैं, तीन वायर दिख रहे हैं। जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था एक Driver circuit जिसके आउटपुट में तीन वायर हैं, यहाँ पर वही Driver circuit लगा है। एक बार मैं खोल के दिखा दे रहा हूँ। देख सकते हैं कि इस वाले LED bulb में वही तीन वायर आउटपुट वाला Driver circuit लगा है। अंदर बैटरी भी दिख रहा है। तो बैटरी से सप्लाई हमें मिल रहा है, तभी तो टच करने पर जल रहा था, यानी बैटरी बिल्कुल सही है इसका। बैटरी को जब आप चेक करेंगे करीबन 3.7 वोल्ट दिखाता है। आप Multimeter से चेक कर सकते हैं।
तो दोस्तों, इसका जो MCPCB में जो तीन पॉइंट दिख रहा है, ये मैं आपको थोड़ा समझाता हूँ। दोस्तों, इस थ्री पॉइंट वाले MCPCB की तरफ देखते हैं। इसमें जो led लगे हुए हैं, ये दो पार्ट में डिवाइडेड हैं। जो पहला पार्ट है, ये 3.7 वोल्ट जो बैटरी वोल्टेज है उसमें काम करता है। जैसे हम टच किए तो जल रहा था ये, वो 3.7 वोल्ट बैटरी से जल रहा था। लेकिन जब हम एसी सप्लाई से जोड़ते हैं तो इसका जो दूसरा पार्ट है उसमें driver से होते हुए 100 से 150 वोल्ट यानी 100 से 150 वोल्ट के बीच हमें सप्लाई मिलता है, जिससे वो एसी सप्लाई देने पर जलता है। तो एक बार Multimeter से मैं आपको टेस्ट करके दिखा रहा हूँ कि ये कैसे वोल्टेज हम लोग चेक कर सकते हैं। तो Multimeter को हमने डीसी वोल्टेज पे सेट कर लिया है और नीचे जला के देखेंगे, नीचे टच करके, तो यहाँ डीसी वोल्टेज जो बैटरी power सप्लाई उसमें जल रहा है। तो यहाँ देख सकते हैं 2.8 लगभग 3 वोल्ट दिखा रहा है, जो कि बैटरी का power सप्लाई है। तो यहाँ पर बैटरी का सप्लाई अच्छे से आ रहा है। अब उसका जो दूसरा पार्ट है उसको हम लोग चेक करेंगे, जो करीबन 100 से 150 वोल्ट के बीच दिखाना चाहिए। तो इसी सप्लाई हमने इसमें जोड़ लिया है और ये देखिए नहीं जल रहा है। अब ऊपर वोल्टेज पहले चेक कर लेते हैं, देखते हैं उसमें वोल्टेज आ रहा है या नहीं। तो पहले पार्ट में 3 वोल्ट दिखा रहा था, अब इसके दूसरे पार्ट में देखते हैं वोल्टेज दिखा रहा है या नहीं। ये आप देख सकते हैं, हाँ, ये 130 वोल्ट करीबन 130 वोल्ट के आसपास दिखा रहा है। यानी यहाँ पर दूसरा जो पार्ट है ये led का, वो भी सप्लाई बिल्कुल सही आ रहा है, लेकिन ऊपर का MCPCB में एक, एक आध led कुछ ख़राब हो सकता है, जिसके कारण ये नहीं जा रहा है। तो ऊपर का जो MCPCB है, या तो हम इसको repair कर सकते हैं या फिर पूरा रिप्लेस कर सकते हैं। तो repair करने में काफ़ी टाइम लग सकता है। फिलहाल तो मैं आपको इसे रिप्लेस करके दिखा दे रहा हूँ। ये अपना नया वाला MCPCB है, वही 3 पॉइंट वाला, इसे हम लगाने वाले हैं। तो सबसे पहले सोल्डिंग से इसे हम निकाल लेते हैं, पेचकस की सहायता से हम इसे निकालते हैं। तो ये हमारा MCPCB यहाँ निकल चुका है। तो सबसे पहले हम लगाने, जो नया वाला है MCPCB, इसे लगाने से पहले इसमें हम हीट सिंक पेस्ट लगा लेंगे।
दोस्तों, जब ये MCPCB जलता है तो इसमें बहुत ज़्यादा हीट जनरेट होता है, बहुत गर्म होता है। तो इस हीट को बाहर निकालने के लिए इसके एल्यूमिनियम में अच्छे से उसको सेट करना ज़रूरी है और बीच में एयर गैप नहीं होना चाहिए। इसके लिए हम इसमें हीट सिंक पेस्ट लगा लेते हैं अच्छी तरह से। तो पेस्ट लगाने के बाद हम इसमें इसे सेट कर लेते हैं और पहले की तरह इसे तीनों पॉइंट में तीनों वायर को सोल्डिंग कर लेंगे। तो हमारा यह सोल्डिंग हो चुका है। ये देखिए, मैं टच करके देख रहा हूँ, वो तो पहले जैसे ही चल रहा है, लेकिन हमारा जो इसमें प्रॉब्लम था वो एसी सप्लाई वाला था। जब एसी सप्लाई इसमें देते थे तो दूसरा पार्ट नहीं जलता था। अब जला के देखते हैं। ये देखिए, हमारा ये repair हो चुका है। अब एसी सप्लाई में भी यह अच्छे से जल रहा है। और लास्ट में हम इसके डिफ्यूज़र को लगा के कंप्लीट कर लेते हैं। तो दोस्तों, आज के वीडियो में आपको काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिली होंगी और काफ़ी सारे repairing tricks भी मिले होंगे। ऐसे बहुत सारे ढेरों जानकारियाँ हम आगे भी वीडियो में लाते रहेंगे। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कर लें अगर आप इस चैनल में नए हैं तो। आपको वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर करेंगे और कुछ प्रॉब्लम होगा, कुछ कन्फ्यूज़न होगा तो कमेंट करने में बिल्कुल मत हिचकिचाइए, हम आपको आंसर ज़रूर करेंगे। मिलते हैं ऐसे ही ढेरों जानकारी वाले अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखेंगे। Thanks for watching.